असलावलीकूम, वेलकम टू दे इंटेन किचल, आज में टीकेक की रेसीपी शेयर करने वाली है, जो बहुत आसान रेसीपी और बहुत मज़े की बी है, जट पड़ बने वाली है, चलिए स्टू करते हैं, यहां मैंने एक टिल लिया है, इस मैंने ओइल लगा कि बटर पेपर लगा लिया है, जिससे बेटर उस पर चिपके हानी, आप किसी भी शेप का ले सकते हैं, जो भी आपको पसद है, यहां मैंने चार अंडे लिया है, आपके पाद छोटे तो पांच भी ले सकते हैं, ठीपोर्ट कप ओइल लिया है, एक कप चीनी है, एक कप मैदा है, दो संवे, आप मैंने एक जार लिया है, इसमें अंडे शामिल करेंगे, सभी अंडे शामिल हो जाएंगे, तहो जाहें पा कि इआ मिट्ट लेंगे, मिक्सराउन कर दी वे अच्छे से फैटली है इसमें जो हमारे चीनी है और शामिल कर देते हैं और साथ में यह ओईल है वह भी शामिल कर देंगे हम जार को कवर करके एक मिनिट के लिए मिक्सर को आण करेंगे जिसे तीनों चीजे अच्छे से मिक्स हो जाएगी देखिए एक मिनिट हो गई है निकाल लेते हैं एक मिक्सिंग बॉल लेंगे उसमें निकाल लेंगे इसमें शामिल करेंगे दो टेबलिस्पून वैनेरा एसेंस बैटर में मिक्स कर लेंगे यह हम एक श्टेनर लेंगे उसमें शामिल करेंगे मैदा और जो हमारा बेकिंग पावडर है वह भी इसमें शामिल कर देंगे इन दोनों चीजों को अच्छी से छान लेंगे चानने से यह अच्छा से मिक्स भी हो जाते हैं और फ्लप्य भी बन जाते हैं बैटर में अच्छी से मिक्स कर लेते हैं अच्छे से फॉल्ट करते हुए इसे मिक्स कर लेंगे यहां में येलो फूड कलर शामिल करोंगे जिससे इसका कलर भी अच्छे सा आजाएगा देखने में भी अच्छा लगेगा पहले में दो तिन ड्रॉप शामिल करोंगी मिक्स करके देख लेते हैं कम लगेगा तो और शामिल कर लूँ अच्छे से मिक्स करके देख लेते हैं अब मुझे कम लग रहे हैं मैंने टू ड्रॉप्स और डाली है इसे देखने में भी अब बहुत अच्छा लगी है अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अच्छे से मिक्स हो गया है टीड में ट्रांसपर करेंगे टैप करेंगे अच्छे से हिलाएंगे जिसे में जो एर होगी वो निकल जाएगी मैं आउन में बना रही हूँ आउन को मैंने प्री हीट कर रखा है 180 डिग्री पे फांच मिनिट के लिए मैंने उसे प्री हीट कर लिया थे पहले में 35 मिनिट का टाइम दूँगी फिर चेक करेंगे हम 40 से 45 मिनिट में तीयार हो जाएगा लिए 45 मिनिट हो चुगे है चेक कर लेते हैं हम एक टूथपिक लेंगे इसमें इंसर्ट करेंगे अगर वो किलियर आएगी तो हमारे यह बन जाएगा अगर किलियर नहीं आते इसके साथ बैटर आते हैं तो हम दुबाय टाइम डे के रख सकते हैं निकाल लेते हैं इसके इसको पहले हम चाको की मदद से अलग कर लेंगे जिससे यह इसली निकल जाएगा एक प्लेट लेंगे इसके उपर उल्टा राखेंगे इसली टैप करेंगे और निकाल लेंगे बटर पेपर निकाल लेते हैं कट कर लेते हैं जैसे पीसा में चाहिए मोटे पतले ऐसे हम काट सकते हैं हमार ठीकेक बिल्कु तयार है कितने इच्छे से बना है अगर आपको मेरी रेसीपी पसंद आई तो प्लीज लाइक करें शेयर करें दोस और फैमली के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को हिट करें अल्ला हाफीज